हेलो एवरीवन माइने में सचीन और वेलकम एक्टूबर यूटूब चैनल दोस्तो रोयल इंफील्ड हिमालियन यह इंडिया की सबसे चीपेस्ट एडवेंचर टूरर बाइक भी हमें से कह सकते है यह बाइक रोयल इंफील्ड की तरफ से आती है इसमें हमें फ्यूल इंजेक पा रहे है एक एडवेंचर टूरर के हिसाब से काफी बढ़ी है दोस्तों कर आप इस बाइक को खरीदना चाहते तो आप अश्तवक्र रोयल इंफील्ड में विजिट कर सकते हैं यहां का नंबर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है दोस्तों आज की वीडियो में आपको इस ब स्क्राइब करके बैल आइकन को दबा लीजिए जिससे आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाये करेंगी चलिए दोस्तों इस वीडियो को में इधरी स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबसे पहले तो मिस बाइक के मैं आपको लुकिंग के बार में बडाते हैं वाइड कलर आप देख सकते हैं तैंक पर सेंटर में घ्मालीयन और आपको हमालेगा जो अलगी तरीके में लिखा हूँ है जैसके आपको एक फ्यूल ohpner को देखने को मिल जाएगा टैंक पर खांगने के लिए यह चाफी बढ़ीया जगा मिल जाएगी और आप आपको कुछ समान वगर रखने के लिए जैसे कि जैरी केंस अगर आप टूरिंग पर जाएंगे तो आपको टांगने के लिए यहां पर काफी बढ़ीया जगा है और आपको महां पर रोल इंफील्ड का लोगो भी देखने को मिल जाता है अपको मैं थोड़ा से दूर से एक बर दिखा देता हूँ अब देख सकते हैं अब मैं दोस्तों आपको राइट से से लुकिंग दिखा रहा हूं इस बैक की आखिर कर आपको किस तरह पे मिलती है राइट से देखने पर भी आपको लगबग सेमी देखने को मिलेगा रोल सीट देखने को मिल जाते हैं जो काफी सोफ्ट है और इससे आप चाहे 400-500 किलोमेटर भी चलाओगा तो आपको कोई बैक पेन वगार आपको नहीं होने वाली है अब जैसके आप देख सकते हैं और आप नीच का चैन स्पोक देख सकते हैं किस तरह के आपको मिलते हैं ओपन आपको इसमें चैन देखने को मिल जाते हैं और एक साड़ी गाड़ भी देखने को मिल जाते हैं दोस्तो इस कि दोस्तों आप देख सकते हैं from side looking front में आपको एक वाइजर देखने को मिल जाता है यह वाइज़र ओसाथ में नहीं मिल गए इसको आपको accessories रीदनी पड़ेगी दोस्तों आप देखें के इसमें आपको हेलोजन वल्व आपको देखने को मिल जाएगा और आप टायर भी देख सकते काफी बढ़ी है और आपको इसमें डुएल मटगाड फ्रेंट में देखने को मिल जाता है देख सकते हैं दो आपको इसमें मटगाड देखने को मिल जाते हैं बाइक के आप देख सकते हैं इसमें इंडिकेटर्स देखने को मिल जाते हैं यह तो बात इसके फ्रेंट से लुकिंग अब हम आपको इस बाइक की बैक साइड से लुकिंग थोड़ी सी दिखा देते हैं बैक सेड्स पे आप देखेंगे तो आपको इसमें काफी बढ़िया आपको एक ग्रैब मिल जाए जिस पे आप बहुत सारा समान टाई कर सकते हैं आप देख से तरह का और आपको एक LED टेलाइड भी देखने को मिल जाएगी इसमें आप अराम से तीन से चार बैक्स टांग सकत है उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाले आप देख सकते इसका LED टेल लाइट और इंडिकेटर को जलने के बाद इस तरह के लगेंगे देखेंगे आपको मडगार काफी लॉंग मिल जाता है और नीचे एक लाइट रिफलेक्टर भी देखने को मिल जाएगा दोस्तो मोड्स देखने को मिलेंगे न्यूट्रल इंडिकेटर एबियस आइकन आपको एक कमपस भी देखने को मिल जाएगा और फ्यूल गेज भी देखने को मिल जाता आप जिसकी अब देख पा रहे हैं इस बाइक के अगर हम इस्टूनल क्लस्टर की बात करें तो आपको फुली मतलब काफी आपको इसमें दिया गया है ज्यादा कुछ भी हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं जैसे बाकी एडवेंचर टूर बाइक्स में बहुत सारे उप्शन होते इससे भी ज्यादा ये 211 CC का इंजिन है यह 24.83 PS की पावर जनेरेट करता है 6500 RPM पर और 32 Nm की टॉर्क जनेरेट करता है यह आपको सिरफ स्टार्टिंग साथ देखने को मिलेगा और इसमें आपको फाइफ गेर्स देखने को मिल जाते हैं इंजिन की अगर हम उनका तो काफी बढ़िया क्वालिटी का इंजिन है इंजिन आपको काफी बढ़िया खिचाई करेगा यह पहाड़ों पर यह इसकी टॉर्क की मिलती है तो इसमें एक्चुली बात तो फिर सीधी साथ यह बात है कि इसमें आपको कोई ब्लम नहीं आने वाली है कोई भी चड़ाई तो कि यह एक एडवेंचर टू आपको काफी अच्छे खासे सस्पेंशन इसमें आपको काफी अच्छे खासे सस्पेंशन इसमें उचाई के दिएगे है फ्रेंट में जिससे आपको यह फाइदा होगा कि अगर जैसे आपको कभी टूरिंग पे जा रहे है तो उबर खाबर रोड पे आपको जटके बहुत ही कम लेंगे जिससे आपके बाइक भी मतलब स्मूर्ली चल पाएगी इसके अगर हम सस्पेंशन क की बात करें तो फ्रेंट में आपको टैलीस्पीक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं जो काफी ज्यादा लॉंग घै देख सकते हैं और एकर हम रेर सिस्पेंशन की बात करें तो आपको बड़िया बात मेंस्पार्टी in को मिल जाते है ते अब काफि बैदेखने को मिलता है थो आपको ट्वंटी वोन निंच का देखने को मिल जाता है नबब गाए नबब पार आपको कि आपको एक जोस्त तरह के लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं दोस्तों कि बात करें तो आपको 191 kg का वेट देखने को मिल जाया था इस बाइक में मिल जो काफी सब्सक्राइब आपको 1465 मिलिमेटर का देखने को मिलता है और इसके अगर हम ग्राउंड क्लेरिंस की बात करें जो में चीज़ तूटूंटी मिलिमेटर की ग्राउंड क्लेरन जो बहुती बढ़िया है अराम सो कोई भी बड़ा सा एक पत्थर भी इसके नीचे स से निकल सकते हैं अब में बात है प्राइजिंग पंजाब इसके तीन वेरियंट आते स्टेंडड जो इसका वेरियंट है उसकी प्राइज है ऑन रोड 12,226 रूपीज लीटा टीन थाउज़न एंड प्राइज हो रहा है आज की वीडियो में दोस्तों इतने वीडियो आपको क बोन देमातर।